हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका इस नए वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम lazy loading पे काम करने वाले हैं। पहले तो समझेंगे कि lazy loading होती क्या है, lazy loading का क्या यूज़ है एंड उसको इम्प्लीमेंट कैसे करते हैं। ठीक है, तो वीडियो बहुत छोटा सा होने वाला है तो पूरा ही देख लेना एंड अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो फिर स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे आप देखो कि lazy loading होती क्या है, पहले समझते हैं। आपने देखा होगा बहुत बार आप एक स्क्रीन के अंदर मल्टीपल कंपोनेंट्स को लोड कर रहे होते हैं एंड आप क्या करते हो, यहाँ पे इंपोर्ट करके उनको विजिबिलिटी भले ही आप शो विजिबल और मतलब ट्रू फॉल्स कर लेते हो स्टेट के बेस पे, बट आप यहाँ पे इंपोर्ट करके पहले ही लोड कर चुके होते हो उन सारे कंपोनेंट को। तो उस केस में क्या है कि लोड एक्स्ट्रा बढ़ जाता है, जबकि आप विजुअल करा रहे हो या नहीं करा रहे हो वो चीज़ अलग है। तो lazy loading का कॉन्सेप्ट ये है कि आप की जब कंपोनेंट को दिखाने की या फिर यूज करने की जब रिक्वायरमेंट है तभी लोड कराओ उसे। कैसे करोगे? इस चीज़ के लिए हमें दो चीज़ें यूज करनी पड़ती हैं। पहली चीज़ है कि हमें यूज करना होगा रिएक्ट डॉट लेजी। ओके, ये क्या करता है, किसी भी कंपोनेंट को नॉर्मल कंपोनेंट से लेजी कंपोनेंट में कन्वर्ट कराता है। अब दूसरी क्या चीज जरूरत है वो हमारे लिए सस्पेंस। सस्पेंस क्या करता है कि सस्पेंस के अंदर ही हमें जो हमारा लेजी कंपोनेंट होता है उसको हमें सस्पेंस के अंदर रैप करना होता है एंड सस्पेंस के अंदर एक ऐसा प्रॉप होता है फॉल बैक, जिसके अंदर जब तक वो कंपोनेंट हमारा लोड हो रहा है तब तक हम वहां पे उस पर्टिकुलर कंपोनेंट को दिखा सकते हैं, चाहे वो आप टेक्स्ट दिखा रहे हो, लोडिंग या फिर आप एक्टिविटी इंडिकेटेड दिखा रहे हो, कुछ भी दिखा सकते हो। ठीक है, तो कैसे यूज करेंगे पहले हम समझेंगे बिना lazy loading के हम कंपोनेंट को कैसे लोड कराते हैं एंड क्या फर्क होता है। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा चेंज करेंगे अपने यूआई में। यहाँ पे हम डालेंगे without lazy loading, okay, style flex one, और यहाँ पे हमें पहले क्या करना है, हमें दो दो यहाँ पे दो स्टेट ले लेनी है, const show profile set show profile use state false, const show details. दो इस कंपोनेंट की हम बात कर रहे होंगे तो मैं यहाँ पे दो स्टेट ले ले रहा हूँ। ओके, अब मैंने क्या किया, यहाँ पे दो बटन बनाए, बटन टाइटल होगा, एक का होगा title show details on press, on press में आप क्या कर दोगे, सेट शो डिटेल्स को ट्रू। और मुझे थोड़ा स्विचिंग टाइप में बनाना है तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे एक लाइन और बढ़ाऊंगा इस तरीके से कि जब शो डिटेल्स ट्रू हो तो मेरा सेट शो प्रोफाइल जो फॉल्स हो। ओके, स्विचिंग की तरह। इसके और भी तरीके हैं, एक सिंगल फंक्शन बना के आप दे सकते हो, बट मैं यहाँ पे थोड़ा सा टाइम बचा रहा हूँ। एंड ये पूरे बटन को कॉपी एंड पेस्ट, और यहाँ पे मैं करूँगा शो प्रोफाइल, और यहाँ पे इसका बस उल्टा कर दो, फॉल्स, तो ठीक है। अब मैंने क्या किया, मुझे दो कंपोनेंट को कॉल करना होगा डेफिनेटली, क्योंकि मैं अगर शो डिटेल्स कर रहा हूं तो मेरा कौन सा दिखना चाहिए, डिटेल्स स्क्रीन जो मैंने बना रखी है। ओके कूल। और जब मैं शो प्रोफाइल करूं, शो प्रोफाइल, तो मेरा दिखना चाहिए प्रोफाइल स्क्रीन। एक बार देख लेते हैं, डिटेल स्क्रीन के अंदर मैंने सेट टाइम आउट लगाया है, जिससे थोड़ा सा लोड होते दिखे, जिससे हम समझ पाए कि lazy loading हो रही है। यहाँ पे देखो टाइम आउट वगैरह लगा रखा है, थोड़ा सा एक एक्स्ट्रा लोडर और लगा रखा है, बाकी सब सेम ही है, टाइटल और डिस्क्रिप्शन, और कुछ खास नहीं है। ये हमारी प्रोफाइल स्क्रीन है, सिंपल सी है, कोई इसमें कोई भी लॉजिक सोचने वाली बात नहीं है। तो तुम सोचो कि यार ये ऐसा क्यों, सिंपल नॉर्मल स्क्रीन है, ठीक है। मैंने इसको सेव किया। अब मैंने क्या करा, शो डिटेल्स पे क्लिक करा, मेरा डिटेल्स वाला जो है लोड हो गया और दिखने लग गया। प्रोफाइल वाला देख रहे हो, क्लिक किया, दिखने लग गया। बट अब यहाँ देखो कि एक बार इसको रिफ्रेश कर देते हैं। अब देखो शो डिटेल्स पे क्लिक किया, कुछ लोड हुआ नहीं हुआ। ओके, ये पहले मेरा एग्जाम्पल जो मैंने टेस्ट किया उसका है, तो उसे अभी इग्नोर करो। यहाँ पे देखो एक ही फाइल लोड हो रही है हमारी index.js, उसके बाद कोई भी कंपोनेंट इस तरीके से लोड होते नहीं दिख रहा है। ओके, यहाँ पे चाहे मैं प्रोफाइल शो करूँ, चाहे मैं डिटेल शो करूँ, चाहे प्रोफाइल शो करूँ, डिटेल्स कुछ भी नहीं हो रहा है, यहाँ पे कुछ भी चेंज नहीं आ रहा, मतलब कोई भी नया कंपोनेंट लोड नहीं हो रहा। अब अगर मैं बोलूँ इसका मतलब क्या है कि ये पहले से ही लोड हो चुके हैं जो हमने डायरेक्टली इंपोर्ट कर रखे हैं। अब मैं चाहता हूं कि यार ये दोनों कंपोनेंट जब लोड हो, जब मुझे रिक्वायरमेंट है, जब मैंने डिस्प्ले करा रहा हूं, शो करा रहा हूं, है ना, उससे पहले लोड ना होके रख जाए, मतलब पहले से ही लोड होके ना बैठ जाए ये। तो इसके लिए मुझे क्या करना होगा, इन दोनों कंपोनेंट को नॉर्मल कंपोनेंट से लेजी कंपोनेंट के अंदर कन्वर्ट करना होगा। कैसे करेंगे, const profile equals react dot lazy. ये क्या करता है, कॉलर फंक्शन में एक कंपोनेंट को इंपोर्ट यहाँ करवाना है आपको, और कंपोनेंट कौन सा होगा जो आप यहाँ पे ले रहे हो, प्रोफाइल स्क्रीन। एक कंपोनेंट बन गया लेजी कंपोनेंट, हमने इसको कॉपी किया, पेस्ट किया, ये हमारा डिटेल डिटेल्स, और यहाँ पे आपने क्या करा, डिटेल्स स्क्रीन ले ली। अब इन दोनों को यहाँ पे हमें कोई नीड नहीं है इस तरीके से लेने की। अब मुझे यहाँ पे जो हम दिखा रहे थे, पहला काम हमारा हो गया रिएक्ट और लेजी से हमने कंपोनेंट को लेजी कंपोनेंट कन्वर्ट कर लिया। अब सस्पेंस, क्योंकि कंपोनेंट को हम रैप करते हैं सस्पेंस के अंदर, तो यहाँ क्या करोगे आप, यहाँ जो डिटेल है यहाँ, यहाँ पे आप पहले लगाओगे सस्पेंस, सस्पेंस के अंदर आप डाल दोगे अपने कंपोनेंट को जो आपने वहाँ कॉल किया, ऊपर डिटेल्स हो गया, एंड यहाँ पे भी सेम चीज सस्पेंस, सस्पेंस के अंदर आपने क्या डालना है, प्रोफाइल। अब इन दोनों में मैंने बोला था कि फॉलबैक कंपोनेंट होता है, आप लोडर लगा सकते हो, टेक्स्ट लगा सकते हो, लोडिंग कुछ भी। तो मैं यहाँ पे मान लो एक्टिविटी इंडिकेटर लगा रहा हूँ, क्लोज, ओके। सेम फॉलबैक मैं यूज कर रहा हूँ इस केस में। ये चीज आप यहाँ पे भी कर सकते हो, एक ही केस में कर सकते हो, ठीक है, बट, अ, मतलब थोड़ा सा केसेस वगैरह लगा के, बट मैंने अलग-अलग कर दिए, ओके, समझने के लिए। अब मैं क्या करता हूँ, देखो मैंने एक बार पूरा लोड कर लिया कंपोनेंट, जिसमें हमारा इंडेक्स डॉट जे एस जो हमारा मेन कंपोनेंट होता है वो लोड हो गया। अब हम यहाँ पे क्लिक करेंगे किस पे, शो डिटेल्स पे। ध्यान से देखना, शो डिटेल्स, देखा आपने मेरा डिटेल्स स्क्रीन नाम का कंपोनेंट लोड हुआ है। अब पहले ऐसा हो रहा था, नहीं हो रहा था ना। अब मैं अगर शो प्रोफाइल करूंगा तो अभी तक मेरा प्रोफाइल वाला कंपोनेंट लोड नहीं हुआ है, क्योंकि वो लेजी कंपोनेंट है। वो कब लोड होगा, जब उसकी रिक्वायरमेंट होगी। एंड जब मैंने क्लिक किया शो प्रोफाइल, देखो मेरा प्रोफाइल वाला कंपोनेंट लोड हो गया। हर बार क्लिक करोगे ना, कोई ऐसा नहीं है कि बार बार होंगे लोड। फिर से अगर मैंने रिफ्रेश किया एंड उस केस में फिर से आप जाओगे, तब ये जब जरूरत पड़ेगी तभी लोड होगा। अब अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।